दोस्तों, आज का वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो क्योंकि यहाँ पर blur airdrop season three चालू हो चुका है। ब्लर की airdrop हम सीज़न वन से ट्रैक कर रहे हैं। सीज़न वन में हमें ऑलमोस्ट डेढ़ हज़ार डॉलर की airdrop मिली थी। सीज़न टू कल एंड हुआ है। टोकन्स आप क्लेम कर सकते हैं अगर आपने पार्टिसिपेट किया होगा। हमें इस airdrop के अंदर 768 टोकन्स मिले हैं जिसकी ऑलमोस्ट 300 डॉलर वैल्यू है। बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो पॉइंट्स, ये जो ब्लर टोकन्स आपको मिले हैं, इन्हीं को यूज़ करके आप सीज़न थ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो कि एक बहुत सब्सटैंशियल airdrop हो सकती है। तो इस वीडियो में मैं सब कुछ कवर करूंगा, तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए। साथ ही साथ game of bitcoins चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले करिए सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपका एक भी इंपॉर्टेंट अर्निंग वीडियो मिस ना हो। तो यहाँ पे Twitter पर मैंने तीन घंटे पहले आपके साथ शेयर किया है कि जो मुझे airdrop मिली है वो कैसे क्लेम करनी है, उसका एक छोटा सा वीडियो है। ट्वीट में आप देख सकते हैं 786 यहाँ पर मुझे ब्लर टोकन्स मिले हैं। अब ब्लर ने इस टोकन airdrop के साथ अनाउंसमेंट कर दी है एक लेयर टू ब्लॉकचेन की, जिसका नाम है ब्लास्ट, और ब्लास्ट पे अब airdrop चालू हो चुकी है। तो जो सीज़न थ्री है ब्लर का वो ब्लास्ट के थ्रू किया जाएगा, यानी कि 50% जो airdrop मिलेगी ब्लर की वो ब्लास्ट पे मिलेगी, और 50% जो होंगे यहाँ पे पॉइंट जो आप करेंगे वो ब्लर के जो नॉर्मल lending और बिडिंग पॉइंट्स के हिसाब से आपको यहाँ पर airdrop मिलेगी। तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, दोनों तरीके से आप पॉइंट्स यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। बिल्कुल सीज़न टू में जैसे आपने ब्लर यूज़ किया होगा अगर एनएफटी trading के लिए, तो यहाँ पर आप कभी कोई लिस्ट करते हैं, कुछ लेंड करते हैं या फिर बिड करते हैं तो आपको वहाँ पर पॉइंट्स मिलते हैं। तो यहाँ पे view best collections for points के हिसाब से आप देख सकते हैं कि कौन सी कलेक्शन पर आपको कितने पॉइंट्स मिलने की एलिजिबिलिटी है, वो यहाँ पे कलेक्शंस लिस्टेड है। अगर आपके पास इस कलेक्शन में से कोई एनएफटी है, इसको अगर आप ट्रेड करते हैं, लिस्ट करते हैं, तो वो सारे के सारे पॉइंट्स आपको मैक्सिमम यहाँ पर आपके जनरेट होने लग जाएंगे सीज़न थ्री की airdrop में। तो ये तो नॉर्मल airdrop है जो ब्लर में हमने सीज़न वन सीज़न टू में भी करी है। बट अब जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ब्लर की एल टू चेन जो कि है ब्लास्ट। तो यहाँ पे season three rewards and loyalty यहाँ पे आप देख सकते हैं। 50% of season three rewards will go to the NFT trades via Blur points, just like in season two you get points by bidding, listing and lending on Blur. और यहाँ पर जो सीजन थ्री का एंड होगा वो होगा मई सिक्स्थ को, यानी कि छः महीने तक ये चलेगा। 50% ब्लर कम्युनिटी को यहाँ पे पॉइंट्स दे दिए जाएंगे और दूसरा होगा यहाँ पर 50% जो होंगे वो होल्डर पॉइंट्स के हिसाब से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होंगे। तो एसेंशियली जो भी आपको airdrop में पॉइंट्स मिले हैं, जो आपको ब्लर टोकन्स मिले हैं, ऑटोमेटिकली अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो hold dot blur dot foundation पे वो जो है वो आके स्टेक हो गए होंगे। जैसे मुझे सेवन एटी सिक्स पॉइंट्स मिले हैं, सेवन एटी सिक्स blur tokens मिले हैं, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आके स्टेक हो गए। मैं इनको चाहे तो अभी विड्रॉ कर सकता हूँ, इसको मार्केट में सेल कर सकता हूँ, पर अगर मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ तो मुझे यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ना कुछ पॉइंट्स मिल रहे हैं।
अब इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि जो पॉइंट्स हैं, सबसे ज़्यादा पॉइंट्स आपको नवंबर ट्वेंटी यानी कि जो अभी पीरियड चल रहा है उस पर आपको मिल रहे हैं, यानी कि four points per hour per Blur. तो जितने आपको ब्लर टोकन्स आपके पास हैं, आपको मिले हैं या फिर आपने मार्केट से खरीदे हैं, अगर आके आप उनको यहाँ पे डिपॉजिट करते हैं होल्ड वाली वेबसाइट पर, hold dot blur dot foundation पर, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको मैक्सिमम पॉइंट्स यहाँ पर आज और कल की डेट में मिलेंगे। धीरे धीरे करके आप देख सकते हैं नवंबर 26 तक ये सिर्फ चार पॉइंट से घटकर एक पॉइंट पर ब्लर ही रह जाएगा। तो जितना जल्दी आप इसमें एक्शन लेंगे उतने ज़्यादा आप यहाँ पर पॉइंट्स अक्यूमुलेट करेंगे। तो नवंबर 26 के बाद भी आपको पॉइंट्स मिलते रहेंगे जब जब आप डिपॉजिट करते रहेंगे, बट वो पॉइंट्स की फ्रीक्वेंसी मिलनी कम हो जाएगी। बट यहाँ पे मल्टीप्लायर फैक्टर भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है जो कि हर महीने पॉइंट फाइव एक्स के हिसाब से यहाँ पर इंक्रीज होगा। तो मोर और लेस आपको काफ़ी पॉइंट्स फिर भी मिलते रहेंगे अगर आप अपने यहाँ पर स्टेक करके रखते हैं ब्लर टोकन्स। तो इफेक्टिवली आपको करना क्या है कि जो भी आपने टोकन्स मार्केट से खरीदे हैं या फिर आपको टोकन्स मिले हैं उनको यहाँ पे स्टेक रहने दीजिए और आपके मैक्सिमम पॉइंट्स यहाँ पर इकट्ठे होते रहेंगे। अब इसके अलावा यहाँ पे जो Blast L2 है वो इम्पॉर्टेंट यहाँ पे रोल प्ले कर रही है, क्योंकि 50% जो बाकी के टोकन्स Airdrop में दिए जाएंगे ब्लास्ट पे मिलेंगे वो, और यहाँ पर भी आपको पॉइंट्स अक्यूमुलेट करने हैं। अब इसको ज्वाइन करने के लिए आपको एक कोड चाहिए, रेफरल कोड चाहिए, जो आप लोगों के साथ मैंने सुबह Twitter पर भी कुछ कोड्स शेयर किए थे। तो ये ऑलमोस्ट सारे यूज़ अप हो चुके हैं, तो ये अब इनवैलिड हैं। बट यहाँ पर कुछ और कोड्स भी मेरे पास हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ शेयर करूं तो उसके लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर उन्हीं को सिर्फ बेनिफिट है जो यहाँ पर कुछ इथेरियम डिपॉजिट कर पाएंगे। अगर आप यहाँ पर कुछ भी डिपॉजिट नहीं कर सकते या फिर बहुत कम फंड है आपके पास डिपॉजिट करने के लिए, तो इसमें साइन अप करने का आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो इनवाइट कोड भी वेस्ट हो जाएगा। तो अगर आपके पास फंड्स हैं मिनिमम एक इथेरियम या दो इथेरियम के आसपास, अगर आप इन्वेस्ट इसमें कर सकते हैं, इन्वेस्ट भी नहीं, बेसिकली आपको इसमें ट्रांसफ़र करने हैं, फंड्स आपके पास ही रहेंगे, तभी यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट करने का फ़ायदा है। बट पार्टिसिपेट करने के लिए आपको चाहिए यहाँ पे कोड। तो अगर आपके पास इतने फंड्स हैं और आप चाहते हैं कि आपको इनवाइट कोड मिले तो मुझे Twitter पर रीच आउट कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं। मैं कोशिश करके आपको वहाँ पर एक इनवाइट कोड शेयर करूँगा, जिस पर आपको साइन अप करने के बाद यहाँ पर आके ब्लास्ट की L2 के अंदर यहाँ पर इथेरियम उतने डिपॉजिट करने पड़ेंगे। कोड्स भी बहुत लिमिटेड हैं, सिर्फ पाँच सात कोड्स ही हैं। तो अगर आपके पास फंड्स हैं और आप इसमें डिपॉजिट करना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तभी कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि नहीं तो वो कोड भी वेस्ट हो जाएगा। तो एक बार आपने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया, उसके बाद आपको इफेक्टिवली करना क्या है कि यहाँ पर ब्रिज करने हैं। तो Blast L2 चेन पर आपको जितने ज़्यादा आप इथेरियम यहाँ पर ब्रिज कर सकते हैं उतने ही ज़्यादा आपके यहाँ पर पॉइंट्स अक्यूमुलेट होने लग जाएंगे। बट यहाँ पे कैच अभी सिर्फ यहाँ पर ये है कि जो कुछ भी आप यहाँ पर डिपॉजिट करेंगे इथेरियम या USDC, वो फेब्रवरी तक यहाँ पर लॉक्ड रहेगा, यानी कि फेब्रवरी से पहले आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते कि इस चेन का फेब्रवरी में मेन नेट लॉन्च होगा। अभी सिर्फ यहाँ पर डिपॉजिट्स आ रहे हैं, जनवरी में यहाँ पर एक और इनका टेस्टनेट फेज आएगा जिसमें आप अगर पार्टिसिपेट करेंगे तो उसके भी आपको Airdrop मिलने के चांसेस होंगे। उसका वीडियो मैं अलग से यहाँ पे कवर करूँगा जब भी ये लॉन्च होगा। बट फेब्रवरी में मेन नेट लॉन्च होगा तो जो कुछ भी आप इथेरियम या कोई भी यहाँ पर टोकन डिपॉजिट करते हैं, यहाँ पे ब्रिज करते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो फेब्रवरी तक आपके यहाँ पर लॉक हो जाएंगे और वो आप विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। तो तभी यहाँ पर डिपॉजिट करें अगर आपको उन फंड्स की ज़रूरत नहीं है और आप उनके साथ रिस्क लेना चाहते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये एक L2 है जो एक बिल्कुल नई L2 है। तो यहाँ पर जो कुछ भी आप फंड्स ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको मालूम ही है कि वो रिस्क ही है, क्योंकि अभी यह लाइव भी नहीं हुई है, ब्रिज वगैरह हैक हो सकते हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। सिर्फ उन्हीं फंड्स के साथ रिस्क लीजिए, यहाँ पे डिपॉजिट करिए, जो आप अगर लूज़ कर जाएं तब भी आपको कुछ फ़र्क ना पड़े। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फरवरी तक जो भी आप डिपॉजिट करेंगे वो लॉक्ड रहेगा, उसके बाद आप विड्रॉ कर सकते हैं। बिल्कुल इथेरियम जो भी आपने ट्रांसफ़र किए होंगे वो वापस आ जाएंगे, बट उससे पहले आप इसको विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। अब ब्लास्ट इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्यों है L2 की, इसके क्या फ़ायदा यहाँ पर है कि ये एक पहली L2 है जहाँ पर नेटिवली जो भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं अपने फंड्स उस पर इंटरेस्ट जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पर इथेरियम जो आप डिपॉजिट कर रहे हैं उसको पाँच परसेंट के हिसाब से यहाँ पे आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। ऐसे ही USDC पर आपको पाँच परसेंट के आसपास मिल रहा है। उसका यहाँ पे सिंपल सा रीज़न यहाँ पे ये है कि ब्लास्ट जो है इंटरनली यहाँ पर इथेरियम की स्टेकिंग प्रोटोकॉल्स यूज़ कर रहा है। जो आपको सोल्यूशन जैसे लीडो, स्टेक ईथर में मिलते हैं वो आपको नेटिवली इस चेन पर मिल रहे हैं। बस आपको यहाँ पर डिपॉजिट करना है और वो ऑटोमेटिकली आपके यहाँ पर पॉइंट्स भी अक्रू होने लग जाएंगे और आपके इथेरियम जो है वो कंपाउंड भी होने शुरू हो जाएंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट और एक इनोवेटिव सा सोल्यूशन है L2 का, जो अभी तक किसी भी L2 के अंदर नहीं है, जो डेफिनेटली इनके फेवर में काम कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे ऑटो रीबेसिंग है, L1 staking जो भी यील्ड जनरेट हो रही है वो नेटिवली चेन पर हो रही है। उसके लिए आपको कोई गैस फी नहीं देनी, आपको कुछ एक्शन नहीं लेना, सिर्फ और सिर्फ आपको फंड्स यहाँ पर आके ब्रिज करने हैं। और आज की डेट में यानी कि फरवरी से पहले अगर आप जितनी जल्दी हो सके यहाँ पे ब्रिज करते हैं उतने आपको इथेरियम पर वहाँ पर रिवॉर्ड भी मिलेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर आपके पॉइंट्स भी जनरेट होंगे जो आपको Airdrop देंगे ब्लास्ट चेन जब भी ये लॉन्च होगा। इफेक्टिवली जो पॉइंट्स हैं जो भी आपको Airdrop में मिलेंगे, जो आपको Airdrop देंगे, वो होगा मई में, यानी कि अब से छः महीने बाद ही आप यहाँ पर Airdrop में क्लेम कर पाएंगे। तो जो Airdrop होगी पॉइंट्स के अगेंस्ट वो होगी मई में, यानी कि नेक्स्ट ईयर। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। अगर आप इसको पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो जैसे मैंने बोला कि आप उसके लिए आपको चाहिए इनवाइट कोड। इनवाइट कोड आप कहीं और से ले सकते हैं या फिर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बट तभी करिए अगर आपके पास कुछ सब्सटैंशियल फंड्स हों इसमें डिपॉजिट करने के लिए, क्योंकि अगर आप डिपॉजिट नहीं करते तो इनवाइट कोड वेस्ट हो जाएगा और उसका कोई आपको भी फ़ायदा नहीं होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।